Hello students, welcome to A.S.A. Young I.S. Academy आप लोग में से बहुत सारे स्टुरेंट्स होंगे जिनका ज्रीम होगा कि वे एक सेंट्रल गवर्मेंट जॉब चाहते हैं लगातार आप लोग लंबे समय से तयारी कर भी रहे होंगे और आप में से बहुत से स्टुरेंट्स ऐसे भी होंगे जो रेल्वे एक्जाम की तयारी करते हैं और आप लोग आप लोग ने रेल्वे आरर भी एंटीपीसी एक्जाम भी दिया होगा जिसका CBT-1 रिजल्ट अल्रेडी आ चुका है और ऐसा बोला जा रहा है कि में में CBT-2 एक्जाम होने वाले हैं इसलिए A.S.A. Young I.S. Academy आप लोगों की लेकर आ रहा है रेल्वे क्रेस कोर्स यहां पर आप रेल्वे का आने वाले एक्जाम चाहे तो वो CBT-2 एक्जाम हो या इसके अलावा ग्रूप D एक्जाम हो और इसके अलावा Western Railway के दोरा जो अभी एक्जाम्स कंडक्ट होने वाले हैं जिस भी railway exam के आप तयारी करना चाहते हैं तो आपको इस सारे benefit इस railway crest course में मिल जाएंगे यहाँ पर आपको complete slivers cover कराया जाएगा चाहे हो science हो, polity हो, economy हो, current affairs हो, in fact आपका reasoning and mathematics हो बिल्कुल हमारे जो PYQs हैं वो भी यहाँ पर शामिल किये जाएंगे जिससे आपकी तयारी बहुत अच्छी हो सके तो बिल्कुल अगर आप इस course को लेना चाहते हैं तो इस वीडियो को last तक देखेगा और जो भी doubt हो आप हमको comment section में बता सकते हैं clear? तो आएए हम बात करते हैं railway crest course के बारे में give a final touch to your railway exam with A.S.A. Young I.S. Academy तो चलो start करते हैं I am Pooja और आज मैं discuss कर रही हूँ आपको RRB N.T.P.C के crest course के बारे में जैसे कि मैंने बताया railway recruitment board मतलब RRB के द्वारा यहाँ पर group D का exam और इसके लावा level 2, level 3, 4, 5, 6 मतलब यहाँ पर graduate level के exams को conduct कराया गया जो कि हम बोल रहे हैं CBT 1 exam common eligibility test जो होता है 1 exam conduct हुआ है जो लोग qualify हुए है आप लोगने result obviously देख लिया होगा अपने अपने zone से अब यहाँ पर CBT 2 exam conduct किया जा रहा है जो कि May में conduct कराया जाएगा और number of vacancy कितनी 35,000 लगभग यहाँ पर vacancy है आपके पास इसके लावा group D exam जो है वो 12th base है जो कि 1st phase में होगा मतलब CBT 1 अकेला होगा group D exam का बाकी जो होगे वो CBT 2 exam भी होगा कि लिए इसके लाव आप लोगो देखा होगे कि अभी 10th base पे apprentices भी आया है Western Railway का भी vacancy आउट होने वाला है तो इस तड़ी के से काफी कुछ vacancy है आई हम बात करेंगे CBT 2 exam के बारे में तो यहाँ पर अगर आप exam के pattern को focus करेंगे हाला कि जितने भी railway exam होते है यही pattern होता है चाहिए CBT 1 हो, Group D हो, CBT 2 हो, English आता नहीं है तो बिल्कुल यहाँ भी English आएगा नहीं CBT 2 exam में आपको 50 number जो की बहुत scoring है आपके लिए जो GS में command कर लेगा, GA में command कर लेगा उसका RRB में selection पका है और उसकी तैयारी कराने के लिए आप जोर सकते Asia Young IES के साथ तो यहाँ पर general awareness का आपको 50 questions होगे, mathematics का 35 questions होगे और general intelligence मतलब reasoning के आपको जो questions मिलेंगे वो 35 questions मिलेंगे टोटल 120 questions होगे, 120 marks के होगे और 1 hour 30 minute duration होगा साथी साथ यहाँ पर 1 third negative marking भी दी है अगर कोई question गलत होता तो उसमे 1 third negative marking होगी यह आपका syllabus रहेगा CBT2 exam के लिए अगर आप group D का paper दे रहा है तो भी बस यहाँ पर numbering का difference distribution है जो थोड़ा अलग हो जाएगा लेकिन syllabus यही रहेगा और थोड़ा सा level down हो जाएगा इसके अलावा कोई अंतर railway exam में नहीं पढ़ता है तो आईए हम बात करते हैं कि क्या है maths का reasoning का और GA का syllabus तो यहाँ पर maths के अगर syllabus की बात करते हैं तो वही बाते होंगी maths में जो SC में भी होती है group D में भी होती है जितने भी one day exam होते mathematics के almost यही topic आपको देखने को मिलते है LCM, STF, इसके अलावा simplification, number system, कोई series दी जाएगी और find करना पड़ेगा decimal, fractions, ratio and proportion, average, train वाले question, length वाले question, इसके अलावा efficiency find out करने वाले question profit, loss, time work, simple and compound interest, algebra, geometry and trigonometry बहुत important role play करती है RRB exam में इस बात को अप्याद रखेंग, this is very important topic for your exams clear, तो यह आपको कुछ syllabus रहेगा जो कि mathematics में रहेगा अगर हम reasoning की बात करते हैं, तो reasoning कुछ लोग बहुत आसानी से solve कर लेते हैं कुछ लोगों को बहुत जादा समय लगता है, सबसे जादा time taking अगर कुछ होता है, तो वो reasoning होते है तो हमेशा मैं जब भी student को mentorship provide करती हूँ, उनको guide करती हूँ, तो मैं हमेशा यह ही कहती हूँ कि पहले आप GS attend कीजिए, क्योंकि GS में आपको जो question बनते हैं, वो बनते हैं, दर्वाइस आपको तुक्का लगाना पड़ेगा और मैं तो बिलकुल बोलती हूँ कि avoid कीजिए कि तुक्का लगाना है, क्योंकि one third वहाँ पर negative marking है, इसलिए guessing को avoid कीजिए और GS में अगर पता है कि भारत छोड़ो revolt कब शुरू हुआ था, या फिर हमारा असायो गांदोलन कब शुरू किया गया था, या दिल्ली दर्बार कब हुआ था, हमें जो question पता है, पता है हमें अगर पता कि untouchability किस constitution के किस article में हमें पता है, तो पता है, तो GS के questions जो है, वो सबसे कम time taking होते है वही reasoning सबसे जदा समय लेता है, इसलिए में students को हमेशा बोलते हैं कि reasoning के questions सबसे last में attempt कीजिए अब reasoning 35 marks की होगी, ठीक है, 35 questions होगे, जिसमें direction, coding, decoding, इसके अलावा आप jumbling देखेंगे, when diagram, puzzle, data, sufficiency इस तरीके से आपको ये सारे reasoning के topic कवर कराए जाएंगे, और last में होगा GA, जो कि 50 number का है GA में सबसे important role को प्ले करता है, तो वो होते हैं current affairs की classes आपको यहाँ पर one year की current affairs कवर कराए जाएंगे, ठीक है, जो आपकी तयारी को और भी अच्छा करेंगे, जैसे कि अभी BAFTA award दिये गए, Oscar award दिये गए या Padma awards को distribute किया गया, या sports related कोई awards होते हैं, जैसे कि BBC का sport person of the year award किसे दिया, तो मीरा भाई चानू को दिया तो इस तरीके से basic question sports से मिलते हैं, awards से मिलते हैं, एक question आपको international और national day और उनकी themes से related होता है, जैसे कि अभी government एनाउस किया कि 5 October को हम Dolphin Day celebrate करेंगे Art and culture जे question आपको मिलेंगे, इसके अलावा आपको focus करना होता है NCRT पे, जो की 6th class से 10th class तक की होती, तो वो सारह सली बस यहाँ पे cover कराया जाएगा, science, quality, history, geography और economic जेग्राफिय में आपको Indian geography और world geography दोनों ही बाते हैं पे cover कराया जाएगी, important जो भी international organization है वो भी यहाँ पर आपको cover कराया जाएगे, जितनी भी government bodies और उनके headquarters है वो भी static portion में आपको cover कराया जाएगा, भारत में सबसे first prime minister कौन थे, पहले CAG कौन थे, पहले election commission कौन थे, तो static questions भी बनते हैं, वो भी आपको यहाँ पर complete कराया जाएगा, तो यह पूरा syllabus आपको RRB NTPC का provide कराया जाएगा, और जाधे information के लिए numbers आपको screen पर दिखाए दे रहे हैं, इन number पर आप call कर सकते हैं, अपनी जो भी doubts है वो आप इस mail ID पर mail कर सकते हैं, और एक बार visit जरूर कर आएएशाय यंग IES के साथ, thank you